दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे डाइकोट प्लांट और मोनोकॉट प्लांट के जो एनाटॉमिकली जो स्ट्रक्चर में डिफरेंस है, ठीक है, लीफ, स्टेम और रूट में, उसको हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो ये तीन वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। आज के वीडियो में ओनली लीफ के बारे में डिस्कस करेंगे और सेकंड वीडियो में हम लोग जो है स्टेम और फिर उसके बाद रूट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए थोड़ा सा पहले बेसिक समझ लेते हैं कि द्विबीजपत्री यानी कि डाइकोट प्लांट और मोनोकॉट प्लांट में बेसिक डिफरेंस क्या है। तो यहाँ पे जो है दो पिक्चर आपके सामने नज़र आ रहा है। ये है डाइकोट के प्लांट के स्ट्रक्चर है, ये है मोनोकॉट के प्लांट के इमेज है। तो इसमें आपको क्या नज़र आ रहा है, तो बेसिक नज़र ये है कि इसमें शाखा बहुत ज़्यादा है, इसमें शाखा आपको दिखाई दे रहा है, है ना। इसके जड़ में भी शाखा दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर में भी शाखा दिखाई दिखाई दे रहा है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है, इसमें शाखा आपको नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। ना ही इसके जड़ में शाखा है, ना ही इसके स्टेम में है। मतलब कि डाइकोट में हमेशा जो है शाखा होता है, मतलब सेकेंडरी ग्रोथ डाइकोट में होता है और मोनोकॉट में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होता है, मतलब इसमें शाखा नहीं होता है। हालांकि इसमें जो है टीलर्स होगा, मतलब कल्ले निकलेंगे, जड़ के ये नीचे भाग से जो है कल्ले निकलते हैं, लेकिन इसमें शाखा नहीं होगा, इसके जड़ में भी बिल्कुल शाखा नहीं होता है, मतलब कि इसमें सेकेंडरी ग्रोथ का कैरेक्टर नहीं होता है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस हो गया। अब देखते हैं हम लोग लीफ के एनाटॉमी में क्या अंतर है, ठीक है। तो ये है द्विबीजपत्री के लीफ यानी कि डाइकोट लीफ, इसको अलग-अलग नाम से भी जानते हैं और ये एग्जाम में पूछता है, ठीक है। तो इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। इसको और क्या नाम से जानते हैं, डोर्सी वेंट्रल और हाइपोस्टोमेटिक लीफ के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसके जो अपर सरफेस मतलब लीफ के ऊपरी सतह और निचली सतह, ये दोनों में थोड़ा सा आपको अंतर मिलेगा। ऊपरी सतह थोड़ा सा चिकना रहता है, जैसे कि आपके हाथ देखेंगे तो ऊपरी सतह और निचली सतह में थोड़ा सा कलर का डिफरेंस रहता है। तो उसी प्रकार से इसके लीफ में भी ऊपरी सतह थोड़ा ज़्यादा चिकना रहता है, इस ये जो लोअर सरफेस है, निचली सतह, ये थोड़ा कम चिकना रहता है। ऊपर सरफेस में जो अपर सरफेस है, ठीक है, उसमें क्यूटिकल का लेयर जो है, क्यूटिकल का लेयर बहुत ज़्यादा मोटा रहता है, नीचे का लेयर में लोअर सरफेस में क्यूटिकल लेयर पतला रहता है, ठीक है। और उसके बाद जो ये पिंक कलर के कोशिका दिखाई दे रहा है, इसका जो एक लाइन है, इसको क्या बोलते हैं, एपिडर्मिस, ठीक है। तो ये ऊपर भी रहता है, नीचे भी रहता है। तो ऊपर वाले एपिडर्मिस को क्या बोलते हैं, एडेक्सियल एपिडर्मिस, और नीचे वाले जो एपिडर्मिस यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसको क्या बोलते हैं, एबेक्सियल एपिडर्मिस, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान दीजिए यहाँ पे कि जो स्टोमेटा है, स्टोमेटा ओनली इसमें नीचे पाया जाता है, किसमें, डाइकोट लीफ में, ठीक है। ऊपर में कोई स्टोमेटा आपको नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। और इसके अंदर दो एपिडर्मिस के अंदर जितने भी मीजोफिल कोशिका है, इसमें भी दो टाइप से है, एक आपको दिखाई दे रहा है कि ऊपर जैसे कि एक के बाद एक जो है सटा हुआ है, इसके बीच में कोई भी गैप नहीं है, कोई भी एयर कैविटी नहीं है, है ना। इसको बोलते हैं पैलिसेड मेसोफिल। क्या बोलते हैं? Palisade mesophyll. और नीचे एक प्रकार के मेसोफिल और दिखाई दे रहा है जिसके बीच में बहुत ज़्यादा गैप है, इसमें देखिए हवा है, ठीक है, एयर कैविटी इसमें मौजूद है और ये थोड़ा लूज़ है, ये एक दूसरे से बहुत ज़्यादा टाइट मतलब कि सटा हुआ नहीं है, लूज़ है, ठीक है। इसको बोलते हैं स्पॉन्जी मेसोफिल। तो इसमें दो टाइप से मेसोफिल पाया जाता है, एक पैलिसेड दूसरा स्पॉन्जी। किसमें पाया जाता है? डाइकोट के लिप में। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है, यहाँ पे देख रहे हैं आप, ये गोल जो है वेस्कुलर बंडल दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसमें दो एलिमेंट पाया जाता है, एक है जाइलम, एक है फ्लोएम। तो ये जो रेड कलर के दिखाई दे रहा है ये क्या है? ये जाइलम हो गया आपका, और इसके बीच में जो ब्लू कलर के एलिमेंट दिखाई दे रहा है ये फ्लोएम है। अब जो वेस्कुलर बंडल है, वेस्कुलर बंडल के ऊपर वाले भाग को क्या बोलते हैं? बंडल सीट का एक्सटेंशन, ठीक है। और ये पैरेन्काइमेटस कोशिका से बना हुआ रहता है। कौन सा कोशिका? पैरेन्काइमेटस कोशिका, ध्यान रखिएगा। तो वेस्कुलर बंडल का जो एक्सटेंशन है, जो ये ऊपर भी है नीचे भी है, तो ये कौन से कोशिका से बना होगा? पैरेन्काइमेटस कोशिका से। इतना समझ में आ गया। अब देखते हैं हम लोग monocot leaf में उसके स्ट्रक्चर में क्या अंतर है। चलिए, ये है monocot leaf के स्ट्रक्चर, यानी कि एकबीजपत्री पत्ती। इसको और क्या नाम से जानते हैं? आइसोबाइलेटरल या फिर एम्फीस्टोमेटिक। ये एग्जाम में पूछा जाता है तो इसको ध्यान दीजिएगा। उसके बाद इसमें तो बेसिक अंतर ये है कि स्टोमेटा आपको ऊपर भी नज़र आ रहा है और नीचे भी नज़र आ रहा है, मतलब कि इसमें जो है स्टोमेटा ऊपर भी पाया जाता है लीफ के अपर सरफेस में और लोअर सरफेस में, मतलब कि दोनों सरफेस में स्टोमेटा बराबर इक्वल रूप में पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो ऊपर में जो क्यूटिकल रहता है, क्यूटिकल के जस्ट नीचे वाला लेयर को क्या बोलते हैं? एपिडर्मिस, है ना। तो एपिडर्मिस का जो लेयर है, जो परत है, इसमें कुछ कोशिका जो है आपको आकार में बड़ा दिखाई देगा, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? बुलीफॉर्म या फिर मोटर सेल, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। बुलीफॉर्म या मोटर सेल किस प्रकार के पत्ती में पाया जाता है? आपको एग्जाम्पल दे देंगे तो जितने भी मोनोकॉट्स लीफ है उसमें जो है इस प्रकार के कोशिका पाया जाता है, बुलीफॉर्म या फिर मोटर कोशिका इसे कहा जाता है, ठीक है। जो संरचना में थोड़ा सा बड़ा रहता है, उसके साइज थोड़ा सा बड़ा हो जाता है बाकी कोशिका से। अब उसके बाद जो है आप देख रहे हैं कि ये जो दो एपिडर्मिस है, ये अपर एपिडर्मिस, ये लोअर एपिडर्मिस, इसके बीच वाले भाग को क्या बोलते हैं? मेसोफिल कोशिका। लेकिन मेसोफिल कोशिका ये जो है एक ही टाइप से पूरा जो है फैला हुआ है, इसमें कोई भी डिफ्रेंशिएट नहीं है, मतलब कि कोई भी अंतर नहीं है। तो जैसे कि हम लोग पहले पढ़े थे डाइकोट लीफ, उसमें अलग-अलग मेसोफिल था, इसमें एक ही प्रकार के मेसोफिल पूरे है ना जो है लीफ के अंदर फैला हुआ है, ठीक है। और मीजोफिल के अंदर ही क्या रहता है, बंडल सीड सेल, ठीक है। अब बंडल सीड सेल के ऊपर जो है क्या रहेगा, एक्सटेंशन, नीचे भी एक्सटेंशन रहेगा। अब ये एक्सटेंशन कौन से कोशिका से बना होगा, स्क्लेरेन्काइमेटस। यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिए, क्योंकि उसमें हम लोग पढ़े थे वो जो डाइकॉट के लीफ के एक्सटेंशन क्या बना था, किससे बना था, पैरेन्काइमेटस सेल से। इसका एक्सटेंशन कौन सा सेल से बना है, स्क्लेरेन्काइमेटस, ओके। इसमें स्टोमेटा ऊपर भी रहता है, नीचे भी रहता है, ठीक है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस हो गया मोनोकॉट और डाइकॉट के लीफ में। चलिए एक जो है अब पिक्चर से जो है क्लियर कर लेते हैं कि दोनों में क्या अंतर है। देखिए पहले जो है स्टोमेटा इसमें जो है अपर सरफेस में नहीं होता है, ओनली लोअर सरफेस में होता है, ठीक है। इसमें जो है अपर सरफेस और लोअर सरफेस दोनों में इक्वल रूप में पाया जाता है। उसके बाद बुलीफॉर्म या फिर मोटर कोशिका किसमें पाया जाता है, ओनली मोनोकॉट में, ठीक है। मोनोकॉट ये, ये है मोनोकॉट के चित्र, ये है डाइकॉट के चित्र, तो ये ओनली मोनोकॉट में पाया जाता है और इसमें ऐसा कुछ नहीं पाया जाता है। उसके बाद जो है इसके जो मीजोफिल कोशिका है, ये मीजोफिल कोशिका में कोई डिफरेंस नहीं है, मतलब कि देखिए यहाँ पे ये अलग टाइप से है, ये अलग टाइप से है, लेकिन यहाँ पे जो है जितने भी दिख रहा है ये पूरा एक जैसा है, तो इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। इसमें डिफरेंस है, इसमें क्या डिफरेंस है, ऊपर वाले को पैलिसेड मीजोफिल बोलते हैं, नीचे वाले को स्पॉन्जी मीजोफिल बोलते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा गहरी कलर के दिख रहे हैं, गहरा हरा कलर के, इसमें क्लोरोफिल की मात्रा ज़्यादा होता है, ठीक है। किसमें रहता है, पैलिसेड मीजोफिल में। इसमें क्लोरोफिल की मात्रा थोड़ा सा कम रहता है स्पॉन्जी मीजोफिल में, ठीक है। उसके बाद बंडल सीट के जो एक्सटेंशन है, ये जो ऊपर वाले भाग और नीचे वाले भाग, इसको एक्सटेंशन बोलते हैं। तो एक्सटेंशन किससे बना रहता है, पैरेन्काइमेटस। ये किससे बना रहेगा, पैरेन्काइमेटस। और एक बीजपत्री में किससे बना रहेगा, ये स्क्लेरेन्काइमेटस, ठीक है, ये स्क्लेरेन्काइमेटस से बना रहेगा। तो एक डिफरेंस हो गया। उसके बाद जो गार्ड सेल होता है, गार्ड सेल का मतलब जो स्टोमेटा को यहाँ पे खुलने और बंद करने का काम करता है, यहाँ पे गार्ड सेल लगा रहता है। तो गार्ड सेल जो द्विबीजपत्री में किस प्रकार के रहता है, किडनी शेप, याद रखिएगा, ठीक है। इसमें किस प्रकार रहता है, किडनी शेप रहता है। और इसमें रहता है डम्बल शेप, है ना, इसमें जो रहता है डम्बल शेप रहता है। तो ये बहुत ही बेसिक डिफरेंस है और जो है जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट था हम लोग जो है डिस्कस कर लिए हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा है। अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।